माता राजमाता madhavi raje scindia का निधन हो गया और वो लंबे समय से बीमार चल रही थी और दिल्ली के एम्स में उनका इलाज चल रहा था और कल शाम को ग्वालियर में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। दरअसल जानकारी अब से कुछ ही देर पहले सामने आई है और अंतिम संस्कार को लेकर छतरी पर तैयारी शुरू हो गई है और स्वर्गीय माधवराव सिंधिया की छतरी के पीछे राजमाता madhavi raje scindia का अंतिम संस्कार होगा। आपको ये बता दें कि सिंधिया परिवार के सदस्यों का अंतिम संस्कार कटोरा ताल स्थित छतरी में ही किया जाता है और यहां तैयारी शुरू हो गई है और राजमाता के अंतिम संस्कार की जगह पर तैयारी शुरू हो गई है।
केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia की माता madhavi raje का निधन हो गया है। सुबह नौ बज के अट्ठाईस मिनट पर एम्स में उनका निधन हुआ है। पिछले कुछ समय से लगातार उनका एम्स में इलाज जारी था। इस वक्त मैं एम्स में मौजूद हूँ। वो लगातार लाइफ सपोर्ट पे थी, वेंटिलेटर पर थी और बीते कुछ समय से उनकी तबीयत जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल चल रही थी। अभी कुछ हफ्ते पहले जो है वो अपना चुनाव प्रचार रोककर jyotiraditya scindia खुद यहाँ आए थे, पूरा परिवार यहाँ आया था और उनकी जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। उनको सेप्सिस था और निमोनिया से वो ग्रसित थी। सेप्सिस में बॉडी में जो है वो इन्फेक्शन फैलता रहता है और ये एक जानलेवा बीमारी भी है। काफ़ी टाइम से उनका इलाज चल रहा था। अब ये जानकारी सामने आ रही है कि सत्तर साल की उम्र में उनका निधन हो गया है और कल जो है ग्वालियर में उनका अंतिम संस्कार होगा। और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये खुद उनके ऑफिस से आई है jyotiraditya scindia के, और अभी परिवार का जो स्टेटमेंट है वो आना बाकी है। तो ये खबर हम आपको बता रहे हैं कि जो लगातार उनकी तबीयत खराब चल रही थी, अपनी अंतिम सांसें जो है उन्होंने एम्स में ली हैं। कैमरामैन प्रकाश के साथ फराह खान, न्यूज़ अठारह दिल्ली।
राजमाता madhavi raje scindia का अंतिम संस्कार ग्वालियर में होगा और ग्वालियर में अब क्या तैयारी है, किस तरह का माहौल है, जाने के लिए चलेंगे हमारे सहयोगी सुशील इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। सुशील, एक दुखद खबर आई है राज परिवार से और बताया जा रहा है कि दिल्ली में राजमाता का निधन हो गया। ग्वालियर में किस तरह की मूवमेंट नजर आ रही है अभी?
बिल्कुल, देखिए ग्वालियर में राजमाता madhavi raje scindia के निधन की जैसे ही खबर आई तो पूरा जो ग्वालियर रियासत का है पूर्व की, तो पूरे ग्वालियर अंचल में शोक की लहर छा गई। आप देख सकते हैं कि ग्वालियर के इस कटोरा ताल स्थित सिंधिया छतरी पर इस वक्त जो है देख सकते हैं आपके ये यहाँ चबूतरा बनाया जा रहा है जहाँ स्वर्गीय राजमाता madhavi raje scindia का अंतिम संस्कार किया जाएगा। आपको बता दें कि ये जो अंतिम संस्कार की तैयारियां हैं ये चल रही है। यहाँ अंतिम संस्कार होगा जिसमें मध्य प्रदेश के साथ ही देश विदेश के कई जो इनके रिश्तेदार हैं, सिंधिया परिवार के करीबी हैं, वो लोग कहीं ना कहीं यहाँ अंतिम संस्कार में शामिल होंगे। और आपको बता दें कि नेपाल के राज परिवार से जुड़ी थी madhavi raje scindia, तो मध्य प्रदेश देश के साथ ही नेपाल में भी शोक की लहर है। यहाँ सिंधिया परिवार के लोग हैं जो यहाँ अंतिम संस्कार के लिए यहाँ जो तैयारियाँ चल रही है। अमर जी, किस तरह की ये दुखद सूचना आई और किस तरह की क्या यहाँ तैयारियाँ,
आज सुबह साढ़े नौ बजे एम्स में, दिल्ली एम्स में हमारी ग्वालियर की राजमाता श्रीमंत madhavi raje scindia साहब ने अंतिम सांस ली। और ये ग्वालियर के लिए, पूरे अंचल के लिए नहीं, पूरे मध्य प्रदेश के लिए बड़े दुख की बात है कि हमारी राजमाता हम सबके बीच में नहीं रही हैं, क्योंकि सिंधिया परिवार का एक भावनात्मक जुड़ाव इस अंचल का लोगों का सिंधिया परिवार से रहा है। तो निश्चित रूप से आज राजमाता को नहीं खोया हमने, अपनी माता जी माँ को खोया है स्वयं को।
किस तरह से अंतिम संस्कार कब क्या होगा, कौन लोग आएंगे?
अब वो तो सिंधिया परिवार, राज परिवार की जो भी परंपराएं हैं उसके अनुसार राजमाता साहब का राजकीय जो सिंधिया परिवार की परंपराओं के अनुसार ही उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।
कल होगा अंतिम संस्कार।
जो जानकारी है कल, बाकी आपको और जानकारी मिल जाएगी।
अमर जी, माधवराव से लेकर राजमाता और सभी जो यहाँ छतरियाँ बनी हुई है, कितना बड़ा इतिहास है इस जगह का, कितनी पवित्र जगह मानी जाती है ये।
सिंधिया परिवार का इतिहास आज का नहीं है, सिंधिया परिवार का इतिहास पाँच सौ साल पुराना इतिहास है और ढाई सौ साल से इस ग्वालियर चंबल अंचल से सिंधिया परिवार का एक एक व्यक्ति से, एक एक जनमानस से दिल का संबंध है। तो निश्चित रूप से हर व्यक्ति अपनी आत्मा से, अपने दिल से सिंधिया परिवार के लिए बहुत ज़्यादा राजमाता साहब के जाने का दुख लोगों को जैसे कि जैसे खबर फैलती जा रही, लोग यहाँ आते जा रहे हैं, इकट्ठे होते जा रहे हैं।
हम्म बिल्कुल
तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं राजमाता के निधन की खबर से न सिर्फ ग्वालियर चंबल बल्कि सभी।
ठीक है सुशील, आप रहिएगा हमारे साथ। आप दिल्ली चलते हैं जहां पर फराह हमारी सहयोगी इस वक्त मौजूद हैं। फराह, किस तरह की मूवमेंट है, क्या डिटेल्स मिल पा रही हैं, पार्थिव शरीर को आगे ग्वालियर के लिए कब भेजा जाना है, क्या कुछ जानकारी अपने पास? फराह, आपको आवाज मिल पा रही है?
जी जी जी, एक बार प्रश्न दोहराइए। जी
बिल्कुल, प्रश्न वही सीधा सा प्रश्न है कि आगे क्या डिटेल्स मिल पा रही हैं, राजमाता के पार्थिव शरीर को आगे ले जाने के लिए क्या तैयारियां हैं, क्या कुछ मूवमेंट्स चल रही हैं अभी?
जी बिल्कुल, देखिए अभी थोड़ी देर पहले ही खुद सिंधिया ऑफिस से ये जानकारी सामने आई है कि उनकी जो माता है madhavi raje, उनका निधन हो गया है और जो है पार्थिव शरीर जो है वो ग्वालियर ले जाया जाएगा। ग्वालियर में जो है वो अंतिम संस्कार होगा। तो अभी जो है वो पूरी तैयारियां की जा रही हैं और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि थोड़ी देर बाद जो है इस गेट से या दूसरे गेट से जो है वो यहाँ से पार्थिव शरीर निकाला जाएगा। लेकिन अभी जो है अंदर पूरी तैयारियां हो रही हैं कि किस तरीके से। आपको ये बता दूं कि बहुत लंबे समय से जो है वो madhavi raje जो है वो बीमार थी और यहाँ पर उनका सेप्सिस और निमोनिया का जो है वो ट्रीटमेंट हो रहा था।
सेप्सिस को अगर समझे तो वो एक ऐसी ही बीमारी है जिसमें मौत हो सकती है। वो पूरे बॉडी में जो है वो धीरे धीरे फैल जाती है और इन्फेक्शन जो है वो इस तरीके से हो जाता है कि कई बार जो है लोगों की इससे डेथ ही हो जाती है। और वो काफ़ी टाइम से जो है वो लाइफ सपोर्ट पर थी और उनकी जो हालत है वो कई बार ख़राब हो रही थी, क्रिटिकल हो रही थी। अभी कुछ समय पहले देखा गया था कि पूरा परिवार यहाँ आया था, तब भी वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। और आज सुबह नौ बज के अट्ठाईस मिनट पर ये जानकारी सामने आई कि उन्होंने अपनी अंतिम सांसें ली। सत्तर साल की उनकी उम्र थी और सेप्सिस के साथ साथ उन्हें निमोनिया था, जिसके चलते जो है वो इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जिससे उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। और पंद्रह फरवरी को जब उन्हें तकलीफ हुई थी तो उन्हें यहाँ लाया गया था। उसके बाद से लगातार उनका इलाज जारी था और वो वेंटिलेटर सपोर्ट पर थी। अब जो है उनका निधन हो गया है और परिवार के लिए बहुत ज़्यादा दुखद खबर है, क्योंकि इससे पहले भी जो है वो परिवार बहुत ज़्यादा परेशान था, लगातार उनका आना जाना था। अगर हम उनकी वाइफ की बात करें तो वो वाइफ लगातार यहीं थी, फरवरी से यहीं पर थी और उनकी देखभाल कर रही थी। अब जो है ग्वालियर में उनका अंतिम संस्कार होना है और वही अगर हम बात करें तो धीरे धीरे जो है वो उनके लिए ऑफिशियल ट्वीट्स भी आना शुरू हो गए हैं और लोग जो हैं वो दुख जाहिर कर रहे हैं और परिवार के लिए ये बहुत दुखद समय भी है। तो अभी एम्स की तरफ से जो है वो औपचारिक तौर पर स्टेटमेंट भी आना बाकी है। एम्स की तरफ से अभी कुछ ही देर में ये माना जा रहा है स्टेटमेंट आएगा और अब ये माना जा रहा है कि थोड़ी ही देर में जो है पार्थिव शरीर को यहाँ से ले जाया जाएगा, क्योंकि ग्वालियर में अंतिम संस्कार होना है कल।
जी ठीक।